दोस्तों नमस्कार, यहाँ बात करते हैं योग आयुर्वेद स्वास्थ्य के बारे में। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक रखकर, संतुलित रखकर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूँगा कमजोर व्यक्तियों या पतले आदमियों को क्या करना चाहिए।
दुबलापन, कमजोरी या आयुर्वेद के अनुसार अतिकृशता। दोस्तों आज बात कर रहे हैं कमजोर या पतले या आयुर्वेद के अनुसार अतिकृशता वाले व्यक्ति के बारे में। इसका क्या कारण है, अतिकृशता क्या होती है, इसके क्या लक्षण होते हैं, इससे क्या नुकसान होता है और इसकी चिकित्सा क्या होती है। दोस्तों जिस प्रकार से मोटापा एक रोग है, उसी प्रकार से कमजोर शरीर जिसे आयुर्वेद में अतिकृशता कहते हैं, वह भी एक बड़ा रोग है। आज हम इन्हीं के बारे में विस्तार से बात कर रहे हैं। अतिकृश या पतले व्यक्ति के लक्षण। दोस्तों अत्यधिक पतले दुर्बल व्यक्ति के शरीर में नितंब, पेट और गर्दन एकदम सूखे हुए पतले होते हैं। इसकी त्वचा पर धमनियों का जाल सा बिछा दिखाई देता है। उसकी हड्डियों के जोड़ सर्वदा स्पष्ट नजर आते हैं। ऐसा व्यक्ति हड्डियों और चमड़ी का ढांचा प्रतीक होता है। दोस्तों बहुत पतले व्यक्ति में इतनी शक्ति नहीं होती है कि अधिक शारीरिक श्रम, अधिक मात्रा में भोजन, भूख, प्यास, रोग, कष्ट और औषधियों के प्रभाव का सहन कर सके। वह अधिक सर्दी या अधिक गर्मी को सहन नहीं कर सकता और नहीं अधिक संभोग कर सकता है। इस प्रकार के दुर्बल या कमजोर व्यक्ति अधिकतर तिल्ली, खांसी, श्वास फूलना, गुल्म, बवासीर तथा पेट व छाती, आंत के रोगों से पीड़ित होते हैं। अतिकृशता या कमजोरी के कारण। अधिक पतलेपन का मुख्य कारण है रूखा सूखा खान पान, उपवास, कम मात्रा में खाना, शोक, चिंता, क्रोध करना, स्वाभाविक वेगों को रोकना, कम सोना, अधिक स्नान करना, वमन, विरेचन आदि संशोधन चिकित्सा की अधिकता, रूक्ष द्रव्यों में उबटन, बुढ़ापा, वंशगत प्रभाव और ज़्यादातर रोगग्रस्त रहना। अतिकृशता या दुबलेपन की चिकित्सा। दोस्तों अत्यधिक दुबलेपन को दूर करने के लिए आयुर्वेद में ब्रहण या संतर्पण चिकित्सा व साधनों का प्रयोग में लाया जाता है।
दोस्तों, इस प्रकार की चिकित्सा से शरीर का पोषण और बल की वृद्धि होती है तथा शरीर में भारीपन आता है। पृथ्वी और जल महाभूतों की अधिकता वाले द्रव्य भोजन एवं साधनों का प्रयोग इसमें किया जाता है। इस आधार पर भारी, शीतल, कोमल, मंद, चिपचिपे, स्थूल व घने पदार्थ इस दृष्टि से उपयोगी है। प्रयोग से शरीर का दुबलापन नष्ट होता है, दूर होता है। कृशता या दुबलेपन को दूर करने के लिए निम्नलिखित उपाय अपनाने चाहिए। नंबर एक, अच्छी नींद, प्रसन्नता, आरामदायक बिस्तर में सोना, संतोष और मन को मन की निश्चिंतता। नंबर दो, चिंता, संभोग और शारीरिक श्रम से बचकर रहना, यानी इनकी अति न करना। नंबर तीन, अच्छे लगने वाले दृश्यों और संबंधियों का दर्शन करना। नंबर चार, दही, घी, दूध, गन्ना, साली चावल, उड़द, गेहूँ और गुड़ से बने पदार्थों का सेवन करना। नंबर पाँच, मधुर और स्निग्ध द्रव्यों से तैयार एनिमा का प्रयोग करना। नंबर छः, नियमित रूप से तेल की मालिश, स्निग्ध द्रव्यों को उबटन और गर्म जल से स्नान करना। नंबर सात, सुगंधितों, इत्रों और मालाओं का प्रयोग करना। नंबर आठ, सफ़ेद वस्त्रों को धारण करना। नंबर नौ, उचित समय पर दोषों को बाहर निकालना। नंबर दस, आयुर्वेद की रसायन चिकित्सा एवं वृष्य शुक्र बढ़ाने वाले औषधियों का सेवन करना। नंबर ग्यारह, किसी प्रकार की चिंता से मुक्त रहना और पौष्टिक पदार्थों का सेवन करना। दोस्तों, इन सब उपायों से अधिक दुबलेपन एवं इससे होने वाले रोगों से छुटकारा पाया जा सकता है। संक्षेप में, चिंता न करना, प्रसन्न रहना, अधिक नींद लेने और नित्य बृंहण गुण वाले आहार व औषधि के सेवन से अति कृशता या दुबलेपन को दूर किया जा सकता है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। देखते रहे Lakhera Ayurveda को। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए और लेते रहिए योग आयुर्वेद स्वास्थ्य संबंधी नई नई जानकारियाँ। नमस्कार।